Hello friends, welcome to EmpiarTech. इस वीडियो में हम विंडोज सर्वर 2016 में मिरर स्टोरेज स्पेस क्रिएट करना सीखेंगे। लास्ट वीडियो में हमने दो हार्ड डिस्क का यूज करके एक storage pool क्रिएट किया था। बाद में हमने उस storage pool में एक वर्चुअल डिस्क यानी कि स्टोरेज स्पेस क्रिएट की थी। हम फिजिकल हार्ड डिस्क में जैसे पार्टीशन क्रिएट करते हैं वैसे ही हम स्टोरेज स्पेस में भी पार्टीशन क्रिएट कर सकते हैं और वहां पर डेटा स्टोर कर सकते हैं। जब आप storage pool में नई वर्चुअल हार्ड डिस्क क्रिएट करने के लिए जाते हो तब विजार्ड में आपसे पूछा जाता है कि आप इस वर्चुअल हार्ड डिस्क के लिए कौन से टाइप का स्टोरेज लेआउट सिलेक्ट करना चाहते हो। वहां पर आपके पास टोटल तीन ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, सिंपल, मिरर या फिर पैरिटी स्टोरेज लेआउट। अगर आपको मिरर वर्चुअल डिस्क क्रिएट करनी है तो आपके storage pool में आपके पास मिनिमम दो हार्ड डिस्क का होना जरूरी है। अगर दो से ज्यादा हार्ड डिस्क है तो भी बेटर है, but mirror storage space create करने के लिए storage pool में मिनिमम दो हार्ड डिस्क का होना जरूरी है। सो, देखते हैं कि हम विंडोज सर्वर 2016 के अंदर मिरर स्टोरेज स्पेस किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ओपन करना होगा सर्वर मैनेजर, और जैसे सर्वर मैनेजर डैशबोर्ड ओपन हो जाता है उसके बाद आपको क्लिक करना है फाइल एंड स्टोरेज सर्विसेज के ऊपर। उसके बाद आपको क्लिक करना है स्टोरेज पूल्स के ऊपर। यहाँ पर जो पिछले वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन में हमने एक storage pool क्रिएट किया था वो storage pool आपको देखने मिल रहा है, जिसका हमने नाम दिया था पूल वन। पूल वन क्रिएट करने के लिए हमने दो हार्ड डिस्क का यूज किया था जिसकी साइज थी हंड्रेड जीबी ईच। जो टोटल कैपेसिटी थी उस storage pool की वो थी वन हंड्रेड नाइनटी नाइन जीबी, जिसके अंदर हमने एक वर्चुअल डिस्क क्रिएट की थी जिसका हमने लेआउट सिलेक्ट किया था सिंपल, और जो कैपेसिटी हमने दी थी वो थी हंड्रेड जीबी। अब हम इस वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन में इस storage pool के अंदर एक मिरर स्टोरेज लेआउट का वर्चुअल डिस्क क्रिएट करना चाहते हैं, जिसके लिए मैं यहाँ पर राइट क्लिक करता हूँ पूल वन पे और यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ न्यू वर्चुअल डिस्क। सिलेक्ट कर लेते हैं पूल वन और क्लिक करते हैं ओके बटन पे। क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। अब आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आप इस वर्चुअल डिस्क को एक नाम स्पेसिफाई कर दीजिए। मैं नाम दे देता हूं वर्चुअल डिस्क टू। क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे, अगेन क्लिक करता हूं नेक्स्ट बटन पे। अब यहां पर आपके पास ऑप्शन है कि आप कौन सा स्टोरेज लेआउट सिलेक्ट करना चाहते हैं। मिरर वर्चुअल डिस्क बिल्कुल रेड वन जैसे है, जहां पर आपको डेटा के लिए फॉल्ट टॉलरेंस फीचर अवेलेबल होता है। पार्टीशन में जो डेटा आप स्टोर करते हो उसकी कॉपी दोनों फिजिकल डिस्क में राइट होती है, जिससे डेटा की रिलायबिलिटी इंक्रीज होती है, पर जो साइज है वो आधी हो जाती है। यानी कि अगर आप 50 जीबी का मिरर लेआउट सिलेक्ट करते हो तो 50 जीबी दोनों फिजिकल हार्ड डिस्क से कंज्यूम हो गई, बट जो आपके पास डेटा स्टोरेज के लिए अवेलेबल डिस्क स्पेस होगी वो होगी 50 जीबी, ना कि 100 जीबी। सो सिलेक्ट कर लेते हैं मिरर। आप यहां से डिस्क्रिप्शन भी पढ़ सकते हैं और उसके बाद आप क्लिक कर सकते हैं नेक्स्ट बटन पे।
अब हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं थिन प्रोविजनिंग, क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे। अब यहाँ से मैं साइज स्पेसिफाई कर रहा हूँ फोर्टी जीबी, क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे और क्लिक करता हूँ क्रिएट बटन पे। ओके, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं वर्चुअल डिस्क सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है। अब मैं क्लिक करता हूँ क्लोज बटन पे। हमें यहाँ पर मिल रहा है वर्चुअल डिस्क टू, जिसका लेआउट आप यहाँ से देख सकते हैं जो है मिरर लेआउट, और जो प्रोविजनिंग टाइप आप यहाँ से देख सकते हैं थिन है, और जो कैपेसिटी हमने स्पेसिफाई की है वो है फोर्टी जीबी। उसके अंदर हम एक वॉल्यूम क्रिएट कर लेते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पर राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ न्यू वॉल्यूम। क्लिक करते हैं नेक्स्ट बटन पे। यहाँ से सिलेक्ट रखते हैं सर्वर जीरो वन को, क्योंकि हमारे पास एक ही सर्वर है। और यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ डिस्क फाइव। क्लिक करते हैं नेक्स्ट बटन पे। यहाँ पर मैं जो मैक्सिमम साइज अवेलेबल है वो है थर्टी नाइन पॉइंट नाइन जीबी, उसी को ही यूज कर रहा हूँ। ड्राइव लेटर हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं एम, क्योंकि हमने ये जो लेआउट सिलेक्ट किया है वो है मिरर्ड। क्लिक करते हैं नेक्स्ट बटन पे। यहाँ से मैं फाइल सिस्टम सिलेक्ट कर लेता हूँ आर ई एफ एस, जिसकी हेल्प से हम इस पार्टीशन को फॉर्मेट करना चाहते हैं। क्लिक करते हैं नेक्स्ट बटन पे और अब मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट पे। ओके, Mirrored Storage Space के अंदर हमने सक्सेसफुली पार्टीशन भी क्रिएट कर लिया है। क्लिक करता हूँ क्लोज पे और अब मैं क्लिक करने के लिए जा रहा हूँ डिस्क के ऊपर। यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ वर्चुअल डिस्क टू और जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं हमें एक वॉल्यूम देखने मिल रहा है जिसका ड्राइव लेटर है एम। ओपन कर लेता हूँ फाइल एक्सप्लोरर और फाइल एक्सप्लोरर के अंदर हमें एक वॉल्यूम देखने मिल रहा है जिसका ड्राइव लेटर है एम। सो, इस तरह से आप Windows server 2016 storage pool के अंदर Mirrored Storage Space क्रिएट कर सकते हो। इस वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन के लिए इतना ही। Thank you for watching this video. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो इस वीडियोस को लाइक करना ना भूलें और मेरे लेटेस्ट यूट्यूब वीडियोस की इंफॉर्मेशन के लिए EmpiarTech चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.